हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel पर। दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी खबर है, Big Breaking न्यूज़ है। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण पर एक बहुत ही बड़ा फैसला सुनाया है। जी हां, आरक्षण जो है ईवीएस आरक्षण 10% बरकरार रखने का जो है निर्णय लिया गया है, फैसला सुनाया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। केंद्र का ये कहना है आरक्षण जो है 50% से ज़्यादा नहीं हो रहा है और यहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आ चुका है, फाइनल फैसला आ चुका है और फैसले में ये कहा गया है कि ईवीएस का जो आरक्षण है वो 10% बरकरार रखा जाएगा, ऐसे ही जारी रखा जाएगा। पूरी जानकारी के लिए बने रहिएगा, वीडियो से जुड़े रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों के काम के रेगुलर बेसिस पर रेगुलर जो है अपडेट अपलोड होते रहते हैं। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं आगे वीडियोज़ अपलोड करूँ तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन चला जाए। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्थिक रूप से कमज़ोर सामान्य वर्ग के जो लोग हैं जिनको EWS कैटेगरी में आरक्षण दिया जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 10% आरक्षण उनके लिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को मुहर लगा दी है इस फैसले पर कि उनको 10% आरक्षण आगे भी दिया जाता रहेगा। इस फैसले का फ़ायदा जो है सामान्य वर्ग के लोगों को शिक्षा और सरकारी नौकरी में मिलता है और मिलेगा आगे। पांच न्यायाधीशों में से तीन ने इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन सैंक्शंस पर जो है रिजर्वेशन पर सरकार के फैसले को संवैधानिक ढांचे का उल्लंघन नहीं माना है। जी हाँ, सरकार का ये फैसला था और इसको जो है संविधान ढांचे का उल्लंघन इसको नहीं माना गया है। अब यह आरक्षण जारी रहेगा। आगे यहाँ पर देख सकते हैं कि आखिर इसका मामला क्या था, किस मामले पर ये जो केस चल रहा था और जिसमें आज जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है फैसला सुनाया है। और 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले एनडीए सरकार ने सामान्य वर्ग के लोगों को आर्थिक आधार पर 10% आरक्षण दिया हुआ था। इसके लिए संविधान में 103वां संशोधन किया गया था। ठीक है, देख सकते हैं कि कानूनन आरक्षण की सीमा 50% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अभी देश भर में एसटी, एससी और ओबीसी वर्ग का जो आरक्षण मिलता है वो 50% जो सीमा तय किया गया है उसके भीतर है। ठीक है, तो यही यहाँ पर केंद्र का भी यही कहना था कि इसमें जो आरक्षण दिया गया है, ठीक है, उसको काउंट करके भी 50% सीमा के सीमा है उसका उल्लंघन इसमें नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है अभी आगे देखेंगे। फिलहाल यहाँ पर देख सकते हैं केंद्र सरकार ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में 40 से ज़्यादा याचिकाएँ जो है दायर हुई थी। केंद्र सरकार के ये जो फैसला था, ठीक है, 10% जो है EWS को आरक्षण देने का फैसला, उसमें लगभग 40 से ज़्यादा याचिकाएँ लगी हुई थी, पर सुप्रीम कोर्ट ने 27 सितंबर को अपना फैसला सुरक्षित रखा था। ठीक है, अपना फैसला सुरक्षित रखा था और अब जो है आ, फाइनली आज इसका जो है फैसला हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया है आज। C J I U U Lalit, justice Bela Trivedi, justice Dinesh Maheshwari, justice Pardiwala और जस्टिस रविंद्र भट्ट की पांच सदस्यीय ये जो आज फैसला सुनाया गया है वो पांच सदस्यीय बेंच द्वारा सुनाया गया है ने इस फैसला ये जो है इस पर फैसला सुनाया है। चीफ जस्टिस और जस्टिस भट्ट ने EWS के खिलाफ रहे, ठीक है, EWS के खिलाफ रहे और पांच जजों की बेंच में से तीन जजों ने जो है इसके हक में फैसला सुनाया है इसके पक्ष में, और दो जजों ने इसके जो है इसके विपक्ष में रहे। ठीक है, तो यही यहाँ पर फैसला को जो है सर्वमान्य किया गया कि जो दस प्रतिशत का जो आरक्षण है EWS को, उसको बरकरार रखा जाएगा और आगे भी इस आरक्षण, ये आरक्षण जो है EWS को दिया जाता रहेगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कि केंद्र में अब किसको कितना आरक्षण मिलेगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं ओबीसी 27 परसेंट, एस सी पंद्रह प्रतिशत और एसटी का सात दशमलव पाँच प्रतिशत का आरक्षण है पहले से, और यहाँ पर EWS को दस प्रतिशत आरक्षण भी पहले की तरह अब, अब भी आगे भी दिया जाता रहेगा। तो आरक्षण का ढांचा आप लोग देख सकते हैं, केंद्र में जो आरक्षण का ढांचा रहेगा वो कुछ इस प्रकार से आरक्षण का ढांचा रहेगा। यहाँ देख सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि पांच जजों की बेंच ने फैसला सुनाया, जिसमें से तीन जज इस तीन जजों ने इसको जो है सही ठहराया है। और केंद्र की यहाँ पर क्या दलील थी कि 50 प्रतिशत का बैरियर हमने नहीं तोड़ा है, ये कहना था केंद्र का। केंद्र की ओर से जो अटॉर्नी जनरल है उनके द्वारा ये कहा गया कि आरक्षण का जो 50 प्रतिशत बैरियर है उसको सरकार ने नहीं तोड़ा है। उन्होंने कहा था कि 2000 में, उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ बानवे में सुप्रीम कोर्ट ने ही फैसला दिया था कि 50 प्रतिशत से ज़्यादा ज़्यादा आरक्षण जो है नहीं दिया जाना चाहिए, ताकि 50 प्रतिशत जगह सामान्य वर्ग के लोगों के लिए बची रहे। यह आरक्षण 50 प्रतिशत वर्ग में आने वाले सामान्य वर्ग के लोगों के लिए ही है। तो जो 10 प्रतिशत आरक्षण EWS को दिया जाता है, तो EWS आरक्षण सामान्य वर्ग के लोगों के लिए ही है, जो इकोनॉमिकल वीकर हैं उनके लिए है। तो ये जो है 50 प्रतिशत आरक्षण का जो लिमिट है उसको क्रॉस नहीं करता, ये कहा गया है। और ये सामान्य वर्ग के लोगों के लिए ही है, बाकी यह बाकी के 50 प्रतिशत वाले ब्लॉक को डिस्टर्ब नहीं करता। ठीक है, तो इस प्रकार से ये पूरी दलील थी। और यहाँ पर फाइनली फैसला कुछ इस प्रकार से है जो मैंने बताया कि 10 प्रतिशत आरक्षण अब जारी रहेगा EWS वालों के लिए। ठीक है, तो आई होप आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।